नमस्कार दोस्तों, ये एक फीमेल का पाम है और इनकी एज थर्टी इयर्स की हो चुकी है। इस पाम को अगर देखें तो सफलता और संघर्ष दोनों साथ साथ में चलने वाले इनके जीवन में। ठीक है, कुछ एक साल धन धन रेखा में एक दो साल का प्रॉब्लम है, उसको छोड़कर धन रेखा ऐसी कोई खराब नहीं है कि जिसके कारण इनके जीवन में कोई बहुत ज़्यादा कष्ट आए। इनके हाथ में अच्छा पैसा देने वाली साइन भी है, पर फिर भी इनको जीवन में संघर्ष लगा रहेगा, लगा रहेगा। इतनी सारी राहु रेखा है, हर डेढ़ साल दो साल में इनको कोई ना कोई राहु रेखा छोटी बड़ी काट ही रही है। यानी मैं गिनने बैठा तो लिखने को, लिखने का आलस आ गया, इतनी सारी राहु रेखा है, पर फिर भी पैसा भरपूर रहेगा। इतना होने के बावजूद भी ये अच्छी खासी ग्रोथ करेंगे, क्योंकि इनको ईश्वर ने बहुत अच्छा पैसा देने वाली साइन दे दी है। इनका सवाल है क्या फॉरेन सेटलमेंट होगा और कब होगा? कब का तो मैं बता नहीं सकता, पर हाँ, इस हाथ में फॉरेन सेटलमेंट वाला ही हाथ है ये। आप वर्तमान में जिस देश में रह रहे हो, हो सकता है कोई और देश में चले जाओ, पर फॉरेन सेटलमेंट वाला ही हाथ है, तो वो आप दिमाग में से निकाल दो कि फॉरेन सेटलमेंट नहीं होगा, कहीं ना कहीं आप विदेश में ही पैसा कमाने वाले हो। सेकंड चीज, इनके हस्बैंड के हाथ में भी राहु रेखा है, इतनी ही राहु रेखा है जहां तक मुझे याद है। तो दोनों जीवन में साथ साथ में संघर्ष करते मिलेंगे, पर पैसा फिर भी कमाएंगे। जब किसी व्यक्ति के हाथ में ये दो उंगलियां थोड़ी सी भी ऊपर की तरफ हो, तो ऐसे लोग जो समय पर निर्णय लेना होता है वो ले नहीं पाते और उसके बाद पछतावा होता है, मैंने ये कार्य किया होता तो अच्छा होता था। ये पाम रेक्टेंगल पाम है, तो ऐसे लोग सेल्स और मार्केटिंग में काफ़ी एक्सपर्ट होते हैं और बैठे-बैठे बोलकर कार्य करने की इनकी इच्छा शक्ति होती है। फर्स्ट फैलेंज नुकीला है तो कार्य के प्रति अच्छी खासी जीत होगी। सेकंड फैलेंज भी अच्छा है, लॉजिक के साथ, तथ्यों के साथ अपनी बात रख पाते होंगे। और अंगूठा एकदम मांसल तो नहीं है, यानी कॉम्प्रोमाइज नेचर रहेगा इनका। उंगलियां छोटी है, हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहेगी और फास्ट निर्णय लेंगे। सूर्य की उंगली और जुपिटर की उंगली को देख लेते हैं, लगभग सेम ही है और छोटी उंगली लगभग फर्स्ट फैलेंज तक पहुंच रही है, तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति एक्सपर्ट होता है। और जुपिटर अमाउंट इनका अच्छा ही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
चाहे पुरुष हो या महिला हो, किसी के भी हाथ में अगर ये रेखा जो जीवन साथी वाली रेखा है, इसको मैं शादी की रेखा तो नहीं बोल पाऊंगा क्योंकि शादी की रेखा अलग जगह पे होती है। ये जो रिलेशन रेखा है, ये अगर निर्दोष रूप से थोड़ी सी झुके तो ऐसे लोगों को जीवन साथी जो मिलता है वह अट्रैक्टिव मिलता है। अगर ये ट्रायंगल कंप्लीट होगा इनके पास तो व्यक्ति इनोवेटिव माइंड का होता है। एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, इतनी लाइनें हो तो व्यक्ति सुंदर होता है, वाणी उसकी मीठी होती है, बिजनेस सेंस भी पावरफुल होता है। अब इनकी जो साइन है वो निकालने में इनको दस दिन लगे, पर कहीं ना कहीं उसकी जजमेंट पे आ गए। मैं आपको एक साइन दिखाने के पहले इनके हाथ में जो स्क्वायर साइन है बनी है, ये मल्टी सिटी का व्यक्ति को काम करवाती है इंटरनेशनल लेवल का। ये साइन है इनके हाथ में। जो इनके हाथ में साइन बनी है वो यहाँ से एक आभाषित हो रही थी, कोई लाइन ऐसे निकलकर ऐसे जा रही है और ये बन रही है। और ये कोई छोटी साइज नहीं है, अच्छी खासी साइज है। अरबों का काम करवाएगी ये, अरबों का। और इसको पहचानने के लिए बहुत मेहनत इनके द्वारा हुई। इस साइन पर बाद में आते हैं। पहले पूंछ को देखा जाए, ये यहाँ से पूरी घुमाव ले रही है, ये लाइन तो सीधी चली और यहाँ से ये पूंछ दिखी, तो ये कंफर्म हो गई कि यहाँ पर पूंछ क्लियर कट है। फिर उसके बाद सब्जेक्ट आया, क्या मुंह है इस साइन को, तो फिर ये फोटोग्राफ सामने आया। जजमेंट लगाने के लिए एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन और ये चार लाइन, ये चार लाइन इनको सन रेखा को काट रही है। और इस फोटो में भी ये चार लाइनें काट रही है, एक, दो, तीन और ये चार, और यहाँ से ये घुमाव ले रही है, ये इस तरह से घुमाव ले रही है।
अभी यहाँ पर देखिए, ये कंप्लीट यहाँ पर ये गई लाइन और ऐसे घुमाव ली, और ये एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन और ये चार लाइन, और ये कंप्लीट साइन बनी हुई है। ये इस तरह से इसको कैच किया कि ये साइन है कि नहीं, तो ये कंप्लीट साइन इनके हाथ में है। एक यहाँ पर भी आभास हो रहा था पर ये साइन को नहीं निकाल पाए। इस जगह पर भी संकेत थे पर ये है या नहीं है जजमेंट नहीं लगा पाए। पर इस साइन के बीच में भी साइन है, वो इस फोटोग्राफ में निकली। ये अति क्लोजअप लिया था इन्होंने और इस साइन के अंदर की साइन है ये, और एक यहाँ पर भी है। ये बहुत ज़्यादा क्लोजअप है, ये इतनी बड़ी नहीं है, पर अति क्लोजअप होने की वजह से इस तरह का महसूस हो रहा है। पर ये जो साइन है इनको अरबों का कामकाज, अब लोगों को बहुत गलत फहमी होती है, अरबों का कामकाज और अरबों कमाना दोनों में फ़र्क है। लोग ये टर्नओवर को समझ ही नहीं पाते। अरबों का टर्नओवर यानी अरबों पैसा कमाना ऐसा नहीं होता। किसी को सौ रुपये का माल बेच के कोई व्यक्ति सौ रुपया नहीं कमाता है, पर फिर भी अच्छी खासी संपत्ति, हाँ राहु रेखा इतनी ना होती तो ये हंड्रेड परसेंट बिलियनर बनते थे, हंड्रेड परसेंट। पर राहु रेखा भी इनको जीवन में परेशान करेगी, बहुत अति परेशान करेगी, पर फिर भी पैसा बरसेगा। यहाँ पर स्क्वायर साइन है तो पुश्तैनी जमीन जायदाद का लाभ मिलेगा, और कंटिन्यू फेट लाइन है तो बुढ़ापे में भी अच्छी खासी इनकम करेंगे। यहाँ पर एक यव साइन है, प्रेशर यव लग रहा है, 99.99% यव साइन तो नहीं लग रही है, प्रेशर यव लग रहा है। और इनकी माइंड लाइन ब्रेक होकर ही चल रही है। मैं इस पर बाद में आता हूँ।
और ये लाइन इनको चार लाभ देती है। ससुराल पैसे वाला या शादी के बाद ससुराल पैसे वाला होता है। अगर नहीं भी होगा ससुराल पैसे वाला तो भी ये लाइन की बदौलत हो जाएगा। जो भी कार्य करेंगे बड़े स्तर का करेंगे, पॉलिटिकल लाभ और सरकारी लाभ। तो कई लोगों को चारों लाभ होते हैं, किसी को तीन, किसी को दो और किसी को एक लाभ। जुपिटर माउंट के बारे में डिस्कस कर ही चुका हूँ पूरे फोटो में। यहाँ पर उंगलियाँ पीछे ले ली तो पता नहीं चल रहा। ये स्क्वायर साइन बत्तीस के पहले इनको कोई ना कोई प्रॉपर्टी और छत्तीस साल में व्यक्ति अथॉरिटी पोजीशन पर पहुँचता है। एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, चार लाइन, पांच लाइन, ये व्यक्ति को मल्टीपल इनकम देगी। palmistry एस्ट्रोलॉजी इस तरह की मिस्ट्री साइंस में ध्यान जाएगा। सेवाभावी और धार्मिकता, ये सारे गुण व्यक्ति को मिलेंगे। अंदरूनी मंगल पर ज़्यादा लाइन है और साथ में राहु रेखा है तो इन पर टेंस हमेशा बना रहेगा। नेगेटिव फीलिंग इनको ऑलवेज आती रहेगी, चिंताग्रस्त हमेशा रहेंगे। यहाँ पर भी लाइन है ज़्यादा है, राहु रेखा भी ज़्यादा है और क्रॉस भी है इनके चंद्र पर्वत पर। ये लाइनें जब होती है तो व्यक्ति के दुश्मन ज़्यादा होते हैं, प्लस कोर्ट केस या पुलिस स्टेशन के दर्शन करने पड़ते हैं, खुद के लिए नहीं तो किसी और के लिए भी। और बाहरी मंगल अच्छा है, जब किसी से मिलोगे एनर्जी के साथ मिलोगे, सामने वाला कंफर्टेबल फील करेगा। और संकट के समय आपको संकट आते ही रहेंगे और खुद के लेवल पर संकट का सामना करेंगे। अब इनका फॉरेन सेटलमेंट का प्रश्न था। यहाँ पर एक ट्रायंगल है, एक ट्रायंगल यहाँ पर भी है, एक ट्रायंगल यहाँ पर भी है, और भी होंगे। और चंद्र पर्वत अति उत्तम है और जीवन रेखा से निकलने वाली लाइन है और धन रेखा का सूर्य पर्वत की ओर देखना, ये सारा फॉरेन सेटलमेंट दिखा रहा है। और चंद्र अच्छा होता है, उसे पानी अच्छा लगता है, दूध से बनी वस्तु अच्छी लगती है, निर्णय शक्ति अच्छी थी, नई नई चीज़ें करने का शौक होता है और बहुत अच्छे परचेसर होते हैं। और इनके हाथ में देखिए बढ़िया सा मनी ट्रायंगल भी है, जो इतनी अच्छी साइन होने के बावजूद न भी हो तो कोई फर्क नहीं पड़ता। शुक्र पर्वत भी व्यवस्थित है, अच्छे कपड़े पहनना, अच्छी तरह रहना, ये सारे लक्षण इनको मिलेंगे।
अब हृदय रेखा पे चले। हृदय रेखा पूरी जुपिटर के आसपास से निकल रही है। तो भरोसे लायक इंसान होता है, किसी को सौ रुपये भी बाकी हो तो सामने से देकर आते हैं, इतने भरोसे लायक होते हैं। पर जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी, इतनी डार्क तो नहीं हो रही है, तो जीवन का आनंद तो ले पाओगे। और ये जो लाइन है, ये मित्रों को, सगे संबंधियों को पैसा दोगे और वो पैसा वापस नहीं आएगा। और ये माँ बाप की सेवा करने वालों के हाथ में रहती है। और ये फ्लड लाइन है, व्यक्ति दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। अब मेन फोकस जहाँ जहाँ डिस्टर्बेंस दिख रहा है उस पर करेंगे। अब देखिए, एक यहाँ पर मुझे थोड़ा सा डाउट है, इसको आप क्लोजअप ले लेना। 99% तो ये खाली प्रेशर ही हुई है, क्योंकि यहाँ पर कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा है ये लाइन ऊपर जाते हुए दिख रही है, ये इस तरह से फॉर्मेशन बन रहा है, तो ये इस तरह का यव नहीं होता। पर फिर भी यहाँ पर एक क्लोजअप ले लेना तो उससे पता चल जाएगा आपको, लेने आ गया अभी क्लोजअप। और ये देखिए माइंड लाइन यहाँ तक ब्रेक होते ही जा रही है, यानी उम्र छत्तीस अड़तीस तक आप जीवन में सीरियस नहीं रहोगे, उसके बाद ही जीवन में सीरियसनेस आएगा। और ये लाइन सीधी चल रही है, और उसके बीच में जहाँ जहाँ ये प्रेशर यह होगा, ये प्रेशर देगा आपको। ये वर्तमान में आपको प्रेशर चल ही रहा है और ये चलेगा लगभग तैंतीस तक चलेगा, ये तैंतीस के आसपास तक, और बाद में ये ब्रेक हो रहा है। तो ऐसी कोई ना कोई घटनाएँ घटेगी जो आपको मानसिक रूप से त्रस्त रखेगी। और इस जो ब्रेक के बाद की जो माइंड लाइन है वो काफ़ी अच्छी है, धार्मिकता भी देगी आपको, इमेजिनेशन पावर देगी। और उसके बाद घर में किसी एक व्यक्ति को ज़्यादा बोल बोल करोगे, व्यक्ति बदलते रहेंगे पर एक व्यक्ति को ज़्यादा टारगेट बनाओगे। अब इनकी जीवन रेखा पर चलते हैं। अब देखिए, केवल एक मेन मेन पॉइंट मैं बता दूं, एक यहाँ पर अगर ये लाइन नीचे जाती होगी तो बत्तीस के आसपास कोई नियर एंड डियरर की डेथ है। बाकी आपको अगर मैं इस लाइन को गिनूं तो तीस के आसपास से कंटिन्यू राहु रेखा है। हर डेढ़ दो साल में आपको राहु रेखा आने वाली है, कभी-कभी तो एक साल के अंदर ही है।
ये 59 तक आपको राहु रेखाएं है, 59 तक, और उसमें कई बीच में बड़ी भी आएगी, छोटी भी आएगी। तो ये संघर्ष भरपूर करवाएगी, यानी आपको जो पैसा आएगा उसका उतना हमेशा कोई ना कोई टेंस जीवन में चलती रहेगी आपको, ये समझ के चलो। सेम आपके हस्बैंड में भी यही माइनस पॉइंट है, पर आपको ईश्वर ने बहुत अच्छी साइन दे दी है, तो पैसे के मामले में तो आपको इतना कोई संघर्ष नहीं रहेगा, पैसा तो भरपूर जीवन में आने वाला, भरपूर आएगा। मैं शब्द यूज कर रहा हूँ भरपूर, बस ये एक माइनस पॉइंट है। पर उसके सामने दूसरा एक प्लस पॉइंट भी है। ये यहाँ से आपके जीवन में ऑफशूट भी भरपूर चालू हो रहे हैं, यानी और ये लगभग ऑफशूट है 41 के आसपास से, और कंटिन्यू है, कंटिन्यू है। तो ये एक एक्स्ट्रा एडवांटेज भी है आपको। पर फिर भी जो राहु रेखा पेन देती है, मानसिक पेन, उसका मुकाबला यानी उसका जिक्र बहुत हार्ड है। कहीं ना कहीं आपको हमेशा ऐसा होगा कि ऐसा क्यों हो रहा है। आपके जैसे ही एक हाथ मेरे पास दिल्ली के एक नेताजी है, उसका आया था, दुनिया भर का पैसा कमा रहे थे, दुनिया भर का, पर उनका एक ही सवाल था, इतना कष्ट क्यों है जीवन में। पर जब हाथ में आया, हाथ आया तो इतनी सारी राहु रेखाएं थी। मैं आपको डराना नहीं चाह रहा, ये रियलिटी बता रहा हूं। संघर्ष रहेगा आपके जीवन में। पर 59 के बाद आपके हाथ में कोई राहु रेखा नहीं है, वहां तक आपको संघर्ष है ही है। अब धन रेखा पर कट देखे तो एक कट लगभग 31 में, 31 के 4-5 साल पहले, यानी 27 के आसपास, तो ये शादी का खर्चा होगा। फिर ये कट 31 में है, 31 के बाद 36 में, 37 में, 38 में, और उसके बाद सारे इन्वेस्टमेंट ही दिख रहे। तो यहाँ तक आपको बीच-बीच में धन रेखा पर भी कट है और अप टू एंड तक चल रही है रेखाएं। अब आपकी धन रेखा का फोटो, धन रेखा पर देखें तो केवल ये जो इतना पीरियड है ये इतना अच्छा नहीं जाएगा, पर इसको अगर यहाँ पर देखें तो कुछ अलग ही कहानी मिल रही है। आप अपने लेवल पर देख लेना, ये इस जगह पर एक छोटी सी फिश साइन होने का आभास है, दो या तीन साल की। अगर ये रही तो तो जीवन में कोई कष्ट नहीं रहेगा। तो जो खराब पीरियड गिन रहे थे वो सुपर पीरियड रहेगा। ये इसका फोटो लोगे तो इसका भी आ जाएगा साथ साथ में। और उसके बाद धन रेखा अच्छी होते गई और ये पीरियड के बाद, इस इन्वेस्टमेंट के बाद, ये पीरियड होगा आपके जीवन का फोर्टी फोर के आसपास, फोर्टी फोर, फोर्टी फाइव के आसपास। यहाँ से जो जीवन में और रफ्तार आएगी अप टू मरने तक, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। और ये और तो जीवन काफ़ी पैसे के मामले में तो काफ़ी उत्तम रहेगा, संघर्ष को छोड़कर। ये देखिए ना कितनी सारी लाइन है। और इसको एक बार आप अच्छी तरह से देख लेना। और तो यहाँ पे ये फोटो लोगे तो ये इसका तो अपने आप आ जाएगा। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे। और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।